हेलो फ्रेंड्स, आज मैं unboxing करूंगा India's most famous and best selling blended scotch whisky Black Dog. तो चलिए फ्रेंड्स, इसको निकालता हूं बॉक्स से बाहर, फिर कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आपसे इसके बारे में शेयर करूंगा। तो गाइस, ये है इसकी बॉटल। बहुत ही फेमस विस्की है गाइस इंडिया में, बहुत ही ज़्यादा फ़ैन फॉलोइंग है इसकी। तो फ्रेंड्स, ये है Black Dog. तो गाइस, मैं आपको बता दूं, सर वॉल्टर मिलार्ड जो थे वो फाउंडर थे इस विस्की के, और उन्हें फ़िशिंग का बहुत ही शौक़ था। तो जिस कांटे से वो मछली पकड़ते थे उस कांटे को वो Black Dog बोलते थे। तो तभी उन्होंने इस विस्की का नाम Black Dog रखा है। 1883 में ये विस्की बनी है। तो गाइज़, एक blended scotch whisky है, मीन्स इसमें malt और ग्रेन दोनों का ब्लेंड है। और गाइज़, मैं आपको बता दूं, ये बॉटलिंग in india है, मीन्स इसमें जैसे ब्लेंड और एज्ड ये स्कॉटलैंड में होती है और वहाँ से कंटेनर्स में फिर इंडिया आती है और फिर इसकी बॉटलिंग होती है। और बहुत ही फेमस विस्की है गाइस। और जैसा आप देख रहे हैं, इसमें कोई एज स्टेटमेंट नहीं है, लेकिन स्कॉच विस्की का एक रूल है कि एटलीस्ट थ्री इयर्स के लिए विस्की मैच्योर होनी चाहिए, तो हम इसको थ्री इयर्स एज विस्की मानेंगे। ये एक रूल है स्कॉच विस्की एसोसिएशन का कि कोई भी स्कॉच हो वो थ्री इयर्स के लिए मिनिमम एज करानी ही पड़ेगी। तो बहुत ही फेवरेट विस्की है गाइस, मेरी भी बहुत फेवरेट विस्की है ये। एक बार मैं आपको इसकी बॉटल दिखा देता हूँ। तो ये है इसकी बॉटल। पहले थोड़ी ब्रॉड आती थी इसकी बॉटल, थोड़ी हाइट छोटी होती थी, अब इन्होंने बॉटल थोड़ी चेंज कर दी है। अच्छी लुक है गाइस इस बॉटल की भी, थोड़ा डिसेंट लुक है। मैं थोड़ा क्लोज लुक दिखा देता हूँ आपको इस बॉटल का, बहुत डिसेंट लुक है। और गाइस, ये एक सेवन फिफ्टी एम एल की बॉटल है, 42.8% इसका अल्कोहल स्ट्रेंथ है। और मैं प्राइस की बात करूं तो फोर्टीन हंड्रेड रुपीज़ इसका प्राइस है इन उत्तराखंड। अदर स्टेट में और आपके स्टेट में प्राइस वेरी कर सकता है। एंड मैं टेस्ट की बात करूं तो गाइस, इसमें आपको थोड़ा woodiness, dried fruits, sweetness और creamy, ये आपको इसमें टेस्ट मिलेगा। आप इसको neat on the rocks easily P सकते हैं और थोड़ा सा पानी डालें। मैं तो कहूँगा आप जब आइस लें तो इसमें थोड़ा सा पानी डालें तो आपको बहुत अच्छा टेस्ट मिलेगा इस विस्की का। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe my channel. Thank you friends, thank you very much for watching this video.